नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। सीएम नीतीश का Janta Darbar हुआ रद्द। दूसरे चरण के शिक्षक नियुक्ति को लेकर इतने आवेदकों ने किए आवेदन। साइबर अपराधियों में हब बना Bihar, ये जिला सबसे आगे। पटना पुलिस का ऑटो वालों के लिए नया फरमान। टी ट्वेंटी सीरीज जीतने के बाद सूर्य कुमार यादव ने की इन खिलाड़ियों की तारीफ। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। सीएम नीतीश का Janta Darbar हुआ रद्द। Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का पिछले कुछ दिनों से तबीयत खराब है, जिस वजह से उनके कई कार्यक्रम को भी रद्द कर दिया गया है। लेकिन इस बीच यह खबर आई थी कि सोमवार यानी कि आज मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का Janta Darbar आयोजित किया जाएगा। लेकिन अब मंत्रिमंडल विभाग की ओर से एक लेटर जारी कर यह जानकारी दी गई है कि आज होने वाला Janta Darbar रद्द कर दिया गया है। बता दें कि Janta Darbar अपरिहार्य कारणों से अगले आदेश तक स्थगित कर दिया गया है। मालूम हो कि आज Janta Darbar में गृह विभाग, राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग, कारा विभाग, मद्य निषेध विभाग, निगरानी विभाग, खान एवं भूतत्व विभाग और सामान्य प्रशासन विभाग से संबंधित समस्याएं सुनी जानी थी। दूसरे चरण के शिक्षक नियुक्ति को लेकर इतने आवेदकों ने किए आवेदन। दूसरे चरण के शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया में पहले चरण की शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया के तहत अधिक आवेदन किए गए हैं। बता दें कि दूसरे चरण के शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया में प्राथमिक शिक्षकों की श्रेणी में रिक्त से 11 गुना, मध्य में 12 गुना, माध्यमिक में 8.6 गुना और उच्च माध्यमिक शिक्षक श्रेणी में रिक्त से 2 गुना अधिक आवेदन आए हैं। ऐसे में अगर हम संख्या की दृष्टि से देखें तो सबसे अधिक तीन लाख छियासी हजार नौ सौ आवेदन मध्य विद्यालय के लिए आए, वहीं सबसे कम आवेदन एक लाख सात हजार दो सौ चौसठ आवेदन प्राथमिक विद्यालय के लिए आए हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि नियुक्ति के दूसरे चरण में छह लाख छत्तीस हजार सात सौ छप्पन अभ्यर्थियों के द्वारा अपना पंजीकरण करवाया गया है, जिनके द्वारा प्राथमिक, मध्य माध्यमिक और उच्च माध्यमिक श्रेणियों में कुल सात लाख बत्तीस हजार चार सौ अठहत्तर आवेदन सबमिट किए गए। मालूम हो कि आवेदन तीन विभागों के द्वारा निकाले गए एक दशमलव दो दो लाख रिक्तियों के लिए हैं। Bihar के सरकारी स्कूलों में Interactive smart board की होगी शुरुआत। Bihar के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों में पढ़ाई की रुचि बढ़ाई जा सके और उन्हें क्लासरूम से जुड़ा जा सके, इसको लेकर नए सत्र से बच्चे अपनी पढ़ाई Interactive smart board के जरिए करेंगे। बता दें कि इस बोर्ड को लगाने का यह उद्देश्य है कि विद्यार्थियों को मल्टीमीडिया के महत्व से अवगत कराया जाए और पाठ्यक्रम को बेहतर ढंग से समझाया जाए। मालूम हो कि यह Interactive smart board पहले चरण के तहत जिले से चयनित हाई स्कूलों में लगाया जाएगा। वहीं वहीं नए सत्र से स्कूलों में व्हाइट बोर्ड भी लगेंगे, क्योंकि ऐसा करने से चौक का डस्ट क्लासरूम में नहीं रहेगा, जिससे कि छात्र छात्राओं को सांस लेने में भी किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आएगी। और इसके अलावा ब्लैक बोर्ड की तुलना में व्हाइट बोर्ड का मेंटेनेंस सबसे आसान है। साइबर अपराधियों में हब बना Bihar, ये जिला सबसे आगे। Bihar में बढ़ते साइबर अपराधियों को लेकर राज्य में 44 साइबर थाने भी खोले गए हैं। बता दें कि प्रदेश में नालंदा और नवादा से ऐसे मामले काफी सामने आते हैं। बताया जाता है कि आर्थिक अपराध इकाई के नेशनल क्राइम रिपोर्टिंग पोर्टल के हेल्पलाइन नंबर पर फरवरी महीने से अब तक छह दशमलव चार आठ लाख से अधिक शिकायतें आ चुकी हैं और इसकी मदद से एक हजार पाँच सौ तिरालीस प्राथमिकी दर्ज की गई है। बता दें कि राज्य में खोले गए साइबर थानों में 1800 से अधिक मामले दर्ज किए गए हैं। वहीं सबके अलावा साइबर अपराधियों के चुंगल में जाने से उनतीस करोड़ एक लाख रुपए से ज्यादा राशि को बचाया गया है। वहीं साइबर अपराध से जुड़े सात हजार से अधिक मोबाइल फोनों को ब्लॉक कर दिया गया है। Bihar की बेटी ने cycling में जीता gold medal. Bihar के छपरा की सारण के धूपनगर धोबवल के हरेंद्र सिंह एवं संगीता देवी की 16 वर्षीय पुत्री सुहानी कुमारी के द्वारा अपने दम पर cycling में पदक लाकर Bihar का नाम रोशन करने का काम किया गया है। बता दें कि सुहानी कुमारी के द्वारा महाराष्ट्र के नासिक में national route championship sub junior girls में 30 किलोमीटर रोड रेस इवेंट में gold medal जीता गया। वहीं इससे पहले वर्ष 2021 में हरियाणा में हुए नेशनल में सिल्वर और ब्रॉन्ज मेडल जीता गया था। झारखंड की राजधानी रांची खेल गांव में आयोजित अड़तीसवीं sub junior national track cycling championship प्रतियोगिता 2023 में सुहानी कुमारी के द्वारा रजत पदक जीता गया था। बता दें कि सुहानी रोड एवं ट्रैक cycling दोनों प्रतियोगिताओं में भाग लेती है। बीपीएससी अड़सठवीं मुख्य परीक्षा का रिजल्ट हुआ जारी। अगर आप भी उन अभ्यर्थियों में से हैं जो बीपीएससी अड़सठवीं मुख्य परीक्षा में शामिल हुए थे तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बीपीएससी अड़सठवीं मुख्य परीक्षा का रिजल्ट Bihar लोक सेवा आयोग के द्वारा जारी कर दिया गया है, जिसे उम्मीदवार बीपीएससी की आधिकारिक website H T T P S colon slash slash W W W dot B P S C dot B I H dot N I C dot in slash पर जाकर देख सकते हैं। बता दें कि बीपीएससी अड़सठवीं मुख्य परीक्षा में पास हुए अभ्यर्थियों को अब बहुत जल्द ही Bihar पब्लिक सर्विस कमीशन की ओर से इंटरव्यू के लिए शेड्यूल जारी किया जाएगा। मालूम मालूम हो कि इस परीक्षा में कुल आठ सौ सड़सठ छात्र सफल हुए हैं। इस बारे में बीपीएससी अध्यक्ष अतुल प्रसाद के द्वारा एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर जानकारी दी गई है कि अड़सठवीं सीसीई मेंस परिणाम हमारी वेबसाइट पर अपलोड करने के लिए भेज दिया गया है। सभी सफल उम्मीदवारों को बधाई। इंटरव्यू जनवरी के दूसरे सप्ताह में होगा। मतदाता सूची में नाम जोड़ने और सुधार के लिए नौ तक आवेदन। अगर आप भी अपना मतदाता सूची में नाम जुड़वाना चाहते हैं या किसी प्रकार का सुधार करवाना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि यह काम आप 9 दिसंबर 2023 तक करवा सकते हैं। इस बारे में डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि घर बैठे मतदाता सूची में नाम जुड़वाने के लिए वोटर हेल्पलाइन ऐप या H T T P S colon slash slash voters dot E C I dot G O V dot in slash पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। वहीं सबके अलावा एक अप्रैल, एक जुलाई और एक अक्टूबर 2024 तक 18 वर्ष की आयु वाले भी मतदाता सूची में पंजीकरण के लिए अपना अग्रिम आवेदन जमा कर सकते हैं। बता दें कि डीएम के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार मतदाता सूची का अंतिम प्रकाशन 5 जनवरी 2024 को किया जाएगा। मैगी के कार्टन से शराब बरामद। Bihar में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन इनसे जुड़े मामले सामने आते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से जीतोड़ कोशिश की जा रही, लेकिन इसके बावजूद भी इन मामलों में कोई खास कमी देखने को नहीं मिल रही। उल्टा शराब तस्कर आए दिन शराब तस्करी के लिए नए नए तरीकों का निजात करते हुए पाए जाते हैं। बता दें कि ताजा मामला Bihar के गोपालगंज का है, जहां यूपी Bihar के बलथरी चेक पोस्ट पर पुलिस के द्वारा की जा रही वाहन जांच के दौरान एक मैगी से भरे कंटेनर से सत्ताईस लीटर विदेशी शराब बरामद किया गया, जिसकी कीमत पचास लाख रुपए बताई जा रही है। जिसके बाद इस मामले की जांच करते हुए पुलिस के द्वारा अठारह तस्कर समेत कुल इक्यावन लोगों की गिरफ्तारी की गई है और साथ ही उनके पास से भारी मात्रा में शराब बरामद की गई है। बता दें कि इस बात की जानकारी गोपालगंज के एसपी स्वर्ण प्रभात के द्वारा दी गई है। पटना पुलिस का ऑटो वालों के लिए नया फरमान। Bihar की राजधानी पटना में बढ़ते आपराधिक मामलों को देखते हुए पटना पुलिस के द्वारा ऑटो वालों के लिए एक नया फरमान जारी किया गया है, जिसके तहत अब सभी ऑटो पर ऑटो मालिक, ऑटो चालक एवं थाना का नाम लिखा होना चाहिए। मालूम हो कि पुलिस के द्वारा इस पहल की शुरुआत इसलिए की गई है क्योंकि आए दिन पटना के गांधी मैदान, कोतवाली, शास्त्री नगर के साथ विभिन्न थाना में शिकायतें आती रहती हैं कि ऑटो चालकों के द्वारा ठगी की गई है। इस बारे में law and order DSP Krishna Murari Prasad के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि सभी ऑटो पर नाम नंबर के साथ थाना का मोबाइल नंबर लिखा होना चाहिए। इसके साथ ही यात्रियों से भी अनुरोध है कि ऑटो पर बैठने से पहले पूरी तरीके से सुनिश्चित कर ले। साथ ही ऑटो पर अंकित मोबाइल नंबर का फोटो खींचकर अपने सगे संबंधी को भेज दे और अगर हो सके तो चालक का भी फोटो खींचकर अपने सगे संबंधी एवं थाना के मोबाइल नंबर पर भेज दे। वहीं इस नियम को लेकर ऑटो यूनियन के अध्यक्ष पप्पू कुमार के द्वारा कहा गया है कि इस निर्णय का पूरी तरह से पालन किया जाएगा। चार राज्यों के चुनाव पर मंत्री तेज प्रताप का बयान। चार राज्यों के चुनावी परिणाम को लेकर राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे और Bihar सरकार में मंत्री तेज प्रताप यादव के द्वारा एक बड़ा बयान दिया गया है। बता दें कि तेज प्रताप यादव के द्वारा खगड़िया में कहा गया कि भले ही बीजेपी एमपी, राजस्थान और छत्तीसगढ़ में चुनाव जीत गई हो, लेकिन Bihar में बीजेपी की दाल नहीं गलने वाले। उन्होंने कहा कि दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव में बीजेपी का सुपड़ा साफ होना तय है। Bihar में महागठबंधन मजबूत है, चुनाव में जीत हार लगा रहता है, लेकिन कांग्रेस के द्वारा तेलंगाना में शानदार प्रदर्शन किया गया है। आने वाले समय में इंडिया गठबंधन की केंद्र में सरकार बनेगी, ये मेरी भविष्यवाणी है। जीतन राम मांझी ने सीएम नीतीश के स्वास्थ्य पर उठाया सवाल। Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री और हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के संरक्षक जीतन राम मांझी के द्वारा एक बार फिर से Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के स्वास्थ्य पर सवाल उठाया गया है। उन्होंने एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर कहा है कि पिछले दस दिनों से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की तबीयत खराब है, उनको कुछ हुआ भी है या फिर सिर्फ उनके साथ राजनीतिक साजिश चल रहे हैं। नीतीश कुमार का हेल्थ बुलेटिन जारी होना चाहिए, जिससे पता चले कि उनकी स्थिति कैसी है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि विधानसभा में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा जीतन राम मांझी को लेकर तू तरह की भाषा का उपयोग किया गया था, जिसके बाद लगातार जीतन राम मांझी सीएम नीतीश पर हमलावर हैं। कांग्रेस की हार पर जेडीयू आरजेडी ने गिनाए बड़ी वजह। चार राज्यों में हुए चुनाव में तीन राज्यों में कांग्रेस को मिली हार के बाद जेडीयू और आरजेडी के द्वारा अपनी प्रतिक्रिया दी गई है। बता दें कि एक तरफ जहां आरजेडी के मुख्य प्रवक्ता शक्ति सिंह यादव के द्वारा कहा गया कि हम मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ के चुनावी जनादेश का सम्मान करते हैं, लेकिन यह हार इंडिया गठबंधन की नहीं है, यह सिर्फ कांग्रेस की हार है। कांग्रेस को वहां के क्षेत्रीय दलों का साथ लेना चाहिए था, उन्हें सम्मान देना चाहिए था। अगर ऐसा होता तो परिणाम कुछ और ही होता। वहीं दूसरी ओर जेडीयू नेता केसी त्यागी के द्वारा कहा गया कि कांग्रेस का पूरे चुनाव में अजीब और नकारात्मक रवैया रहा। जेडीयू, बीएसपी, समाजवादी पार्टी राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में छोटी छोटी भूमिका में रही। कांग्रेस ने न ही अखिलेश यादव और न ही जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष को यहां आमंत्रित करना उचित समझा। जीत का श्रेय जो केवल खुद लेने का मन जो होता है, वे भी कई विकार पैदा करते हैं। जेडीयू के एमएलसी नीरज कुमार का बीजेपी पर हमला। चार राज्यों के चुनाव के परिणाम आने के बाद जेडीयू के मुख्य प्रवक्ता और विधान पार्षद नीरज कुमार के द्वारा बीजेपी पर जोरदार हमला बोला गया है। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार जातीय गणना की बात नहीं करते हैं, वे इसके कार्यान्वयन की बात करते हैं। उन्होंने कहा कि ये लोग नीतीश कुमार को समझने की भूल करते हैं। बीजेपी से मुकाबला करने के लिए साझा बैठक, साझा कार्यक्रम, साझा विकास और साझा एकजुटता के साथ हर पार्टी को अपनी भूमिका सीमित रखते हुए वोट के बंटवारे को रोकना होगा। उन्होंने बीजेपी को लेकर कहा कि साधु संत के आशीर्वाद से जीत नहीं जाइएगा। Bihar भाजपा के नेता के चक्कर में भविष्यवाणी कर रहे हैं, उन्हें टिकट मिलेगा कि नहीं ये भी तय नहीं है। नीतीश कुमार के द्वारा राजनीति में एक बड़ी लकीर खींच दी गई है। विरोधियों के जाप के बावजूद वे 18 साल से मुख्यमंत्री बने हुए हैं। टी ट्वेंटी सीरीज जीतने के बाद सूर्य कुमार यादव ने की इन खिलाड़ियों की तारीफ। बीते दिन भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले गए पांच मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज के आखिरी मुकाबले में भारत ने मैच को छह रन से अपने नाम किया। वहीं भारत के सीरीज जीतने के बाद भारतीय टीम के कप्तान सूर्य कुमार यादव के द्वारा भारतीय खिलाड़ियों की जमकर तारीफ की गई। उन्होंने कहा कि ये वास्तव में अच्छी सीरीज थी, हमारे लड़कों के द्वारा जिस तरह से अपनी क्षमता दिखाई गई वह काबिले तारीफ है। उन्होंने कहा कि हम बेखौफ होना चाहते थे, जब हम बीच में थे तब हम सिर्फ मैच का आनंद लेना चाहते थे। मैंने सभी खिलाड़ियों को कहा कि वो करिए जो ठीक है और अपने खेल का आनंद लीजिए। उन्होंने वैसा ही किया, इसलिए मैं बहुत खुश हूं। अगर वाशिंगटन सुंदर वहां होते तो ये एक प्लस पॉइंट होता। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी सोमवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव तीन शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य नौ रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव शून्य सात रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात नौ रुपए प्रति लीटर मिल रहा। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात एक रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव तीन नौ रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव पाँच छह रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव दो पाँच रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव आठ पांच रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव पांच पांच रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव तीन पांच रुपए प्रति लीटर और डीजल पंचानवे दशमलव नौ नौ रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। अब बढ़ते हैं आज के पांच सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल है, बीपीएससी अड़सठवीं मुख्य परीक्षा में कितने अभ्यर्थी सफल हुए हैं? ऑप्शन ए सात सौ पचास, ऑप्शन बी आठ सौ, ऑप्शन सी आठ सौ सड़सठ, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी आठ सौ सड़सठ। अगला सवाल, मतदाता सूची में नाम जोड़ने और सुधार के लिए कब तक आवेदन किया जाना है? ऑप्शन ए सात दिसंबर, ऑप्शन बी आठ दिसंबर, ऑप्शन सी नौ दिसंबर, ऑप्शन डी दस दिसंबर। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी नौ दिसंबर। अगला सवाल, चार राज्यों के चुनाव में बीजेपी को किन राज्यों में जीत मिली है? Option A Madhya Pradesh, option B Rajasthan, option C Chhattisgarh, option D इनमें से सभी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी इनमें से सभी। अगला सवाल, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले गए पांच मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज के आखिरी मुकाबले में भारत ने कितने रन से मैच अपने नाम किया? ऑप्शन ए सात, ऑप्शन बी छह, ऑप्शन सी आठ, ऑप्शन डी दस। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी छह। अगला सवाल, आज भागलपुर में पेट्रोल की कीमत क्या है? ऑप्शन ए एक सौ आठ दशमलव पाँच छह रुपए, ऑप्शन बी एक सौ आठ दशमलव सात एक रुपए, ऑप्शन सी एक सौ आठ दशमलव शून्य सात रुपए, ऑप्शन डी एक सौ आठ दशमलव आठ पांच रुपए। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए एक सौ आठ दशमलव पाँच छह रुपए। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है प्रिया कुमारी, उमेश ऋषिदेव, गौरव शर्मा, लक्ष्मी मेहता, रवि कुमार राम, अनवर करीम खान, नौशद राजा, बाबूलाल मरांडी, मोहम्मद सकीर हुसैन, कन्हैया कुमार, मोहम्मद अफजल मंसूरी, राजकिशोर महतो। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार चार राज्यों के चुनाव में तीन राज्य में कांग्रेस की हार की वजह क्या रही? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।